नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज चौंतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान में अभी ये जॉब कर रहे हैं, व्यापार के लिए इनका क्वेश्चन है और आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, कुछ प्रॉपर्टी इनकी लेटिगेटेड है, उस विषय पे इनको जानना है और आगे ये करोड़ों रुपए कमा पाएंगे कि नहीं, इस विषय पे इनको जानकारी चाहिए। तो निश्चिंत रहे, आपके सारे प्रश्नों का उत्तर किया जाएगा वीडियो के माध्यम से। इस हथेली पर बहुत सी रेखाएं आपको नजर आ रही होंगी, तो पॉजिटिव नेगेटिव का सीरीज भी चलाया जाएगा हमारे द्वारा, जिसमें पॉजिटिव चीज़ को दिखाया जाएगा, नेगेटिव चीज़ को भी दिखाया जाएगा और उसको ठीक कर, करने के लिए उपाय भी दिया जाएगा। तो आप निश्चिंत रहें, आप वीडियो को पूरा देखें, समझे, सीखे, जानें। सबसे पहले चीज़ आपके पॉजिटिव योग की तरफ चलते हैं, फिर इनके क्वेश्चंस की तरफ भी चलेंगे। तो देखिए, आपकी एक जीवन रेखा बड़ी स्पष्ट है और इसी पर कुछ बन रही है प्रोग्रेस लाइंस, तो ये एक पॉजिटिव योग है। दूसरी मंगल रेखा काफ़ी स्पष्ट है आपके हथेली पर। तीसरी चीज़ फेट लाइन, इनकी दो दो फेट लाइन ही बनी हुई है, स्पष्ट फेट लाइन इनके हथेली पर मौजूद। तो ये फेट लाइन इनकी स्पष्ट है, ये मैं क्लियर कर देता हूँ थोड़ी देर में। ये देखो स्ट्रांग फेट लाइन। सूर्य रेखा भी एक दो सी बन रही है, बन ही रही है, यहाँ भी सूर्य रेखा है। बुध रेखा आपकी काफ़ी अच्छी है, इस केस में व्यापार से धन लाभ होता है। बाकी बुध पे कुछ खड़ी लाइन्स भी हैं और यहाँ पर से अगर मैं ठीक से फील करूँ तो इन्हीं के बुध पर एक स्टार सा भी बना हुआ है जो कि आपके बिजनेस प्रॉस्पेक्ट से चीज़ों को समझाता है। और कुछ लाइन्स है जो यात्रा की तरफ परिचय करा रहे हैं, तो व्यक्ति की यात्राएं होती हैं। और मूलतः प्लैनेट्स में अच्छे खासे स्ट्रेंथ है, इस केस में ये पॉजिटिव योग है। अब ज़रूरी है इनका नेगेटिव दिखाना। अभी मैं देखता हूँ कोई और सी पिक इनकी, ये देखो ये भी पिक इनकी क्लियर है, स्पष्ट है। और जिस फेट लाइन की बात कर रहा हूँ, देखो इस पिक में आपको स्पष्ट रूप से समझ में आएगा, ये वाली देखो। और यहाँ से भी एक और फेट लाइन सी बन के आगे चल रही है, तो मतलब फेट लाइन एक से ज़्यादा है। अब नेगेटिविटी क्या है? नेगेटिविटी बड़ी भड़ भड़ के इन पे। एक और मैं पिक देखता हूँ कि इनकी और थोड़ी, हाँ ये पिक ज़्यादा स्पष्ट है मेरे समझ से, हाँ ये वाली देखो। तो अब नेगेटिविटी क्या है? देखिए सबसे बड़ी नेगेटिविटी है इनकी, इनकी डिस्टर्ब शुक्र वलय है, डिस्टर्ब शुक्र वलय। अब इसका क्या फल आता है, इसका क्या साइड इफेक्ट आता है, ये एक महत्वपूर्ण विषय है। तो इनकी हथेली पर बहुत पॉजिटिव योग है, शुक्र वलय ने इनको कर दिया परेशान। शुक्र वलय ने क्या परेशान किया, मतलब इनका मूड स्विंग होते रहेगा। तो मैंने इनसे कहा कि आप बहुत टैलेंटेड इंसान हो, और इन्होंने मुझसे कहा जी हाँ, लेकिन आप अभी तक स्टेबल नहीं कर पाए हो अपने मानसिक स्थिति के हिसाब से। It means कि इनको ऐसा लग रहा है कि मैं अपने जीवन पर सेट नहीं कर पाया हूँ, जितना मैं एक्सपेक्टेशंस रखता हूँ अपने आप से वो चीज़ें मुझे हासिल नहीं हो पाई। तो क्यों नहीं हो पाई?
और मैं जैसा देख रहा हूँ कि सूर्य रेखा आपकी काफ़ी स्पष्ट है, इस केस में व्यक्ति टैलेंटेड होते हैं। तो अगर आपके मन में ये सवाल है और आप कहीं ना कहीं ये चीज़ फील कर रहे हो, आपसे कम टैलेंटेड व्यक्ति आगे बढ़ गए, तो क्यों ये मन में आपकी बातें आ रही हैं? ये बातें आ रही हैं आपकी ही गलती से। और आपकी गलती क्या है? मूड स्विंग की प्रॉब्लम। तो शुक्र वलय डिस्टर्ब आपको परेशान रखता है, जिंदगी पर स्ट्रगल बना देता है। 22 वर्ष से लेकर 32 में अगर डिस्टर्ब रहे तो 35 में, और डिस्टर्ब रहे तो 38 साल तक भी। तो ये आपको स्ट्रगल रखता है। यहाँ पर से क्या होता है ना कि इंसान कोई काम करता है, उसको उसने कर लिया, कुछ दिन किया, अच्छा रिस्पॉन्स मिला, फिर छोड़ दिया, फिर दूसरे काम में आ गए, दूसरे काम में आ गए, फिर वहाँ कुछ दिन कर लिया, रिस्पॉन्स मिला, फिर तीसरे काम में आ गए। इससे ना तो आप एक्सपीरियंस गेन कर पाएंगे और ना ही अपने टैलेंट का फल ले पाएंगे। तो इसको कहते हैं मूड स्विंग की प्रॉब्लम। और दूसरी चीज़ हो गई कि आपकी बन गई फिंगर पे सारी अवस्था, ये वाली इंट्रोवर्ट वाली बहुत ज़्यादा। इस केस में क्या होता है ना कि व्यक्ति को तुरंत गुस्सा आता है और वो गुस्सा वो शो नहीं करते और इस गुस्से से वो अपना नुकसान करते हैं। अब अपना नुकसान कैसे करेंगे? मान लो किसी की बातें समझ में नहीं आई, मान लो आपके विचार नहीं मिले, तो आप लचीले होके थोड़ा सम-, समझ लो या समझा दो, क्या पता आप भी गलत हो सकते हैं, लेकिन आपको लचीला नहीं बनना, आपको स्ट्रिक्ट बन के वहाँ से हट जाना है। तो इसको कहते हैं विचार में बदलाव, विचार में अस्थिरता ना रहना, जिस वजह से प्रॉब्लम्स आती हैं। ये बहुत नॉर्मल है। और इस केस में कभी-कभार रूडनेस भी आ जाती है, और गुस्सा करके रूडनेस तभी होता है जब भी आप उस इंसान को छोड़ देते हैं। तो ये भी एक रूडनेस वाली बात है, इंसान के गुस्सा थोड़े ज़्यादा ज़्यादा एग्रेसिव हो सकते हैं कभी-कभार। फिर और भी अच्छे नॉर्म्स है आपके हथेली पर, पॉजिटिव अवस्था भी अच्छी बनी हुई है। इस केस में ज़्यादा इंसान परेशान नहीं होते, ना परेशान अपने आप को होने देते हैं। ये भी एक सच्चाई है, चूँकि बृहस्पति अच्छी है, लेकिन ये कॉमन साइड इफेक्ट इस लाइन के आते हैं। तो यहाँ पर क्या उपाय करना है? यहाँ पर तो आपने 34 वर्ष की ज़िंदगी बिता ली, अभी जो आपकी आगे की ज़िंदगी है ना, इसमें केयर करना है कि ज़्यादा परेशान नहीं होना, ज़्यादा सोचना नहीं है, क्योंकि आपके हार्ट लाइन पे बहुत दिक्कत है। दो दो लाइन से देखिए, दिक्कत तो वैसा कुछ नहीं है, लेकिन है तो बहुत दिक्कत। अब मैं समझा देता हूँ आपको, आप समझ जरूर पाएंगे। ये देखिए, अब दिक्कत क्या है? दिक्कत इनके हथेली पर बस इतना सा ही है कि इनकी जो हार्ट लाइन है ना, ये देखो, ये एक तो कंप्लीटली होके आगे चली है, नो डाउट, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी कुछ ब्रांचेस हैं, ये आपको थोड़ा इमोशनल बना रही है। तीसरी एक और हार्ट लाइन है, मतलब कंफ्यूजन। एक से ज़्यादा हार्ट लाइन कभी कुछ मन आपका करेगा, कभी कुछ करेगा, इसी के साथ शुक्र वाले डिस्टर्ब है। इमोशनल के साथ साथ कंफ्यूजन, सीधे साधे इंसान है, ज़्यादा आपको ताम झाम से मतलब भी नहीं है, पसंद भी नहीं है। इसका मतलब ये होता है कि व्यक्ति सीधे साधे ज़िंदगी को बिताना चाहते हैं और कोशिश करते हैं कि मेरे से जितना भला हो पाए मैं करूं। इमोशनल व्यक्ति का एक ही कमजोरी होता है और दो तीन लाइंस हर लाइन संतुलित ना हो तो व्यक्ति इमोशनल हो ही जाते हैं और अपने इमोशनल नेचर की वजह से दिक्कतें जीवन पर झेलते ही हैं, ये भी कंफर्म है। तो इसके लिए करना क्या है? इसके लिए एक स्पष्ट सा उपाय है कि जितना बड़ा चादर उतना लंबा पैर आपका होना चाहिए।
मतलब इतना पैर मत फैलाओ कि आपके चादर से निकल जाए, इतना इमोशनल मत बनो कि लोग आपको बेवकूफ़ का संज्ञा दे दें, इतना भी दानी मत बनो कि लोग आपको ये कहने लगे कि वो तो पागल है, उसके पास जाओ, जो बोलोगे वो मिल जाएगा। बस इतना सा मैं आपको बता रहा हूँ। इतना अच्छाई भी ठीक नहीं है जिससे आपको ही तकलीफ हो जाए या आपके परिवार वालों को तकलीफ हो जाए। बस एक सिंपल सा कंसेप्ट है। और दूसरा, सर्वप्रथम अपने घर को स्ट्रांग करिए, फिर दूसरे की तरफ ध्यान दीजिए। ये एक सबक मैं आपको सिखाना चाहता हूँ, ये चीज़ आप ज़रूर देखिए, क्योंकि आपके घर में अगर सब चीज़ रहेगा तभी लोग बाग भी आपके पास आएंगे और आपकी मदद भी करेंगे। आप भिखारी को दस रुपये देते हो, याद रखना, आप भिखारी को दस रुपये देते हो, अपने घर में लाके बैठाते नहीं हो। लेकिन एक अच्छे ऑफिसर को या एक अच्छे प्रतिष्ठित व्यक्ति को पैसा भी देते हो, घर में आके बैठाते भी हो और सेवा भी देते हो। तो मेरे इस कंसेप्ट से ये बात तो आप ज़रूर समझ पाए होंगे कि अगर आपके घर में पैसा है तो लोग भी आप, आपको पूछेंगे, नहीं है तो लोग आपको बेवकूफ़ का संज्ञा दे देंगे। इसमें उनकी कोई गलती नहीं, इसमें उन्होंने कोई पाप नहीं किया, गलतियां आपसे हुई है। बहुत थिन लाइन होता है मूर्खता और समझदारी में, उस लाइन को पार मत करिए। भावुकता और मूर्खता में एक बहुत थिन लाइन होता है, उसको पार मत करिए। ज़्यादा भावुक होना भी ठीक नहीं है, ज़्यादा ज़्यादा मूर्ख आपकी संज्ञा मिल जाएगी आपको कि आप, आप सही नहीं है, आपके दिमाग नहीं है, आपसे कोई भी आके ठग सकता है। ये मैं पार्टिकुलरली आपके लिए नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन मेरा इंडिकेशंस आपको लेके भी है और मैं ये आपको जताना चाह रहा हूँ, बताना चाह रहा हूँ, समझाना चाह रहा हूँ कि अगर आप मेरे पास आए हैं तो सही जानकारी लेके जाइए जिससे आपकी ज़िंदगी पर फ़ायदा हो। इसके लिए कोई विशेषकर उपाय की आवश्यकता नहीं है, कोई उपाय करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ कुछ हमारे बॉडी में सिस्ट होते हैं ना जो यूजलेस होते हैं, जिसको दिमाग ना ही लगाएं तो बेटर है। तो यहाँ पर क्या है ना, ये कुछ लाइंस है, इसके लेके फ्रस्ट्रेट होने की आवश्यकता नहीं है कि मेरे हाथ पे तो एक्स्ट्रा लाइंस हो गए, मुझे तो बहुत दिक्कत है, मेरे तो बहुत परेशानी है। कोई डराए तो डरना भी नहीं है। इसका एक सरलतम उपाय है, क्या मैंने बोला आपको, कहाँ की साइड इफेक्ट आपको आ रही है। आपको साइड इफेक्ट आपकी भावुकता से आ रही है, ख़त्म कर दीजिए उसको। आप जितना लंबा पैर, जितना लंबा चादर है उतना लंबा ही पैर फैलाओ या उससे कम ही फैलाओ, सुरक्षित तो आप ही रहोगे। और क्या बोल रहा हूँ, मूड स्विंग की प्रॉब्लम है तो एक जगह स्टिक हो जाइए। और क्या प्रॉब्लम है कि चीज़ों को छोड़ते हैं, लाइटली लेते हैं, तो मत लीजिए। आपकी उपाय यही है, इसके उपरांत कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। अब यहाँ पर ये उपाय क्यों कारगर है? क्योंकि आपके बृहस्पति अच्छी है, व्यक्ति ज्ञानी होते हैं, व्यक्ति समझदार होते हैं, तो व्यक्ति चीज़ों को अवश्य ही समझ जाते हैं। और मेरे हिसाब से आपको चीज़ों को समझना भी चाहिए, ये भी काफ़ी ज़रूरी है आपके लिए। बस इसीलिए मैंने ये उपाय दिया और मैंने ये कोशिश किया कि आप इस चीज़ को समझें। चलिए, तो ये इनके कुछ योग थे, कुछ अच्छे योग नहीं थे जिसके बारे में चर्चा किया गया। और बाकी कुछ राहु लाइंस भी है नॉमिनल नॉमिनल से। नॉमिनल तो नहीं है, ये वाली टेंशन वाली है। तो इसके रिगार्डिंग भी मैं आगे चल के उपाय अवश्य ही आपको दे दूँगा। अभी इनके हथेली पर और भी कुछ चीज़ें दिखाऊँगा, बहुत प्रश्न है इनके कि आगे की ज़िंदगी कैसे रहेगी, लोन चुका पाएँगे कि नहीं। तो देखिए फेट लाइन अच्छी है और दो दो अमाउंट में है और अभी आपकी चौंतीस साल चल रही है, वहीं पर से मुझे प्रगति के योग से नजर आ रहे हैं। तो फिलहाल तो आपकी अभी चालीसवें वर्ष तक कोई दिक्कत नहीं, एक फोर्टी ईयर्स में दिक्कत है, फिर तकरीबन एक फोर्टी फाइव में दिक्कत है और फिर तकरीबन आगे भी एक हल्की दिक्कत है, ये फोर्टी नाइन ईयर्स में दिक्कत है, फिफ्टी में फिर तरक्की है, फिर आपकी ज़िंदगी स्मूथ है, फिर कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ये तीन एज जो मैंने बताया, फोर्टी, फोर्टी फाइव, फोर्टी नाइन, इस तीन एज में आपको संभलना है, उपाय मैं दे दूँगा, आपको पर्सनली वो करना है। और दूसरी, अभी तो आपकी तरक्की है, अभी तो बहुत ही आराम से आप लोन चुका रहे हो, कहाँ टेंशन है। और ये राहु लाइन का भी उपाय करोगे तो खत्म हो जाएगा। दूसरा, इसके रिगार्डिंग इतने भी दुष्प्रभाव आपको नहीं आएँगे कि आप हैंड टू माउथ हो जाओ, लेकिन फिर जो मैंने आपको हिदायत दिया है उस पर आपको कंट्रोल करना है और जो मैं आपको उपाय दे दूंगा वो आपको करना है। तो ये इनके दू-, दूसरे प्रश्न थे। तीसरा प्रॉपर्टी वगैरह को लेकर इनका कुछ प्रश्न था। तो देखिए, आपने प्रश्न पूछा प्रॉपर्टी को लेकर और आपके प्रॉपर्टी के योग बड़े उम्दे से आपके तले पर मुझे दिख रहे हैं। इस केस में व्यक्ति को प्रॉपर्टी का साथ मिलता है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। स्ट्रांग फेट लाइन आपके ज़िंदगी के लास्ट तक है तो भाग्य का साथ भी मिलता है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। और बाकी आपकी बीच बीच में प्रगति के योग से बने हुए हैं तो प्रगति आपकी होगी। यहाँ पर से एक ट्रायंगल भी है, आगे की ज़िंदगी अच्छी चल रही है, दिखाऊंगा वो सब चीज़ दिखाऊंगा आपको। तो ये दो तीन प्रश्न थे इनके, तो जिसका मैंने उनको उत्तर किया। अभी आप लोन वोन सब चुकाओगे, कोई टेंशन नहीं है। अब बात आती है कि और क्या ना करे। तो देखिए, आप टैलेंटेड थे, आपकी सूर्य रेखा मुझे बता रही है, बट डिस्ट्रैक्शंस बहुत ज़्यादा है, तो ज़्यादा सोचे ना, किसी भी निर्णय पर तुरंत ना पहुंच जाए, डिसीजन लेने से पहले दस बार सोचे और क्या करें, सूर्य को जल दे, बस इतना ही करें, इसके अलावा कुछ ना करें। तो ये इनके कुछ क्वेश्चन थे जिसको मैंने क्लियर किया। अभी इनके हथेली का मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण, देखे, सीखे, समझे और कुछ ज्ञान लेके जाएं और जीवन पर करें, फायदे को कमाएं। तो स्क्वायरिस पाम है तो व्यक्ति कभी काफ़ी महत्वाकांक्षी होते हैं, अपने काम को बड़े ईमानदारी, बड़े सहजता और जीवन के एक पड़ाव के बाद तो आप तरक्की करते हैं, वो अट्ठाईस वर्ष के बाद। आपकी घरों में अच्छी खासी स्ट्रेंथ है तो व्यक्ति के राज्यों की फल हो रही है, जिंदगी में दिक्कत नहीं होना, पचपन परसेंट के राज्यों की फल है आपकी। गुलाबी हथेली तो धन को अट्रैक्ट ये करती ही करती है। फिर देखता हूँ थंब, तो देखो थंब का सेकंड फैलेंस ना ठीक ठाक है, मीडियम में है। डिजायर्स के बहुत ही अच्छे योग है, तो व्यक्ति बहुत डिजायरेबल होते हैं। सिर्फ डिजायर करने से नहीं होता, इंसान को काम भी करना पड़ता है, ये बात याद रखना आप। बाकी खड़ी लाइन्स आपके थंब पे मौजूद है। इस केस में क्या होता है ना कि व्यक्ति जो भी अपने ज़िंदगी पर है अपने दम पर है। इच्छा शक्ति बहुत ही अच्छी है, लेकिन कुछ अंदर से कमजोरी वाले इंडिकेशन है। घबराहट, कमजोरी, परेशानी, डर, ये चीज़ आपको परेशान कर सकता है।
सम्मान की रक्षा करने में कभी कभार प्रॉब्लम्स तो कभी किसी से उलझो ही मत। बाकी इच्छा शक्ति बहुत प्रबल है, इस इच्छा शक्ति के दम पर आप बहुत कुछ हासिल करेंगे अपनी ज़िंदगी पर, लिख के ले लो आप। तो ज़बरदस्त आपका थंब इंसान बहुत अच्छे व्यक्तित्व का होता है, समझदारी के लूप भी काफ़ी अच्छी बन रही है, व्यक्ति बहुत समझदार होता है, अपने काम को बड़े समझदारी बड़े ईमानदारी के साथ करते हैं ऐसे व्यक्ति। फिंगर के पे को मैं थोड़ा दिखाता हूँ अभी, ये देखो फिंगर पे खड़ी लाइंस भी हैं, हॉरिजॉन्टल लाइंस भी हैं। इस केस में ग्रहों का फल अच्छा तो आता ही है हॉरिजॉन्टल लाइंस के हिसाब से, बट इंट्रोवर्ट जा सबसे घुलना मिलना नहीं, ये वाली पर्सनैलिटी भी आपकी हो सकती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये हो गई फिंगर के विषय में बातें। बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी तो व्यक्ति हिम्मती, सन और सैटर्न के अटैचमेंट तो व्यक्ति कैलकुलेटिव, सन बुध की टेंडरनेस आपके शन की तरफ तो बिजनेस प्रोस्पेक्टिव से चीज़ें अच्छी समझ में आ रही है। व्यक्ति व्यापार से धन कमा सकते हैं, कमाते भी हैं। फिंगर लंबी खड़ी है तो व्यक्ति बहुत क्रिएटिव, फिंगर के बीच में गैप सा है तो फिजूल खर्ची से बचें, फिजूल कर्ज आपको परेशान कर सकते हैं। ये इनके फिंगर के विषय में कुछ महत्वपूर्ण बातें। अभी इनका एक और प्रश्न था कि मेरी प्रॉपर्टी लेटिगेटेड है, तो ये मैंने आपको बताया भी था और मैं आपको अभी भी बता देता हूँ। डिस्ट्रैक्शंस हैं, एक तो आपकी फेट लाइन तो ठीक है, ये भाग्य का साथ मिलेगा, बाकी यहाँ पर से जब सूर्य पे बहुत लाइन्स हो जाती है तो प्रॉपर्टी वाले तो आप हैं, लेकिन यहाँ से भी देखो धोखा मिलने के इंडिकेशंस हैं और बृहस्पति पर भी धोखा मिलने के इंडिकेशंस हैं। तो लेटिगेटेड सी ज़रूर होती है, इसमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इनके पास प्रॉपर कागजात है लेकिन फिर भी ये इसका सुख नहीं भोग पा रहे हैं, तो आपको लड़ना चाहिए, बिना लड़े कुछ नहीं मिलता। अगर आप जेन्युइन हैं तो आप डर क्यों रहे हैं लड़ने से? आप लड़िए, आपको आपका हक मिलेगा, बिना लड़े कुछ नहीं होता। सूर्य को जल दे के लड़ो, सारे दुश्मन एकदम खत्म हो जाएंगे आपके। तो मैं आपको एक लड़ने का सजेशन दे रहा हूं, लड़ना इन द सेंस ऑफ अपने हक के लिए लड़ना, तो वो आपको लड़ना चाहिए, आपको इसका सुख मिलेगा। कितना दिन हार के बैठोगे आप, अगर आपके सारे कागजात आपके पास क्लियर कट है तो। फिर देखिए बृहस्पति, यहाँ से एक धोखा का इंडिकेशन पारिवारिक लफड़े से तो रहते हैं, और बाकी कुछ लाइन्स है जो परोपकार का नेचर, समाज सेवी, समाज सेवा ये कर सकते हैं। एक प्रश्न इनका और था पॉलिटिक्स को लेकर, जैसे मैं आपको, जैसे भावुक नेचर आपका है ना, सिर्फ हार्ट लाइन को देख के ही ना मैं आपको पॉलिटिक्स का सजेशन कभी नहीं दूंगा, और आपको पॉलिटिक्स में जाना भी नहीं चाहिए। जॉब कर रहे हो, सीधा साधा जॉब करो, समाज सेवा करना है दस परसेंट अपने सैलरी का खर्च कर दीजिए, पंद्रह परसेंट खर्च कर दीजिए, महादानी कर रहे हैं तो बीस परसेंट खर्च कर दीजिए, लेकिन पॉलिटिक्स में जाके या जाने से समाज सेवा किया जाए ये कोई ज़रूरी नहीं है। भगवान आपको उतना ही फल देंगे, क्योंकि एक आम इंसान होकर आप ये काम कर रहे हैं। और बाकी बृहस्पति अच्छी है तो ब्रॉड माइंडेड है, आध्यात्मिक की तरफ आपकी रुचि रहती है, और आध्यात्मिक चीज़ से अगर मैं दिखाना चाहूँ या देखूँ या आपको बताऊँ तो व्यक्ति तरक्की तो करते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। बृहस्पति अच्छा है तो कार्य क्षेत्र को स्पष्ट रूप से आप बढ़ा भी पाएंगे, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। कार्य क्षेत्र को ऊंचा बढ़ा पाते हैं और खास करके वैल्यू मान सम्मान के पात्र बनते हैं, ज्ञानी पुरुष हैं आप।
और यहाँ पर से एक स्क्वायर सा बना हुआ है, इस केस में व्यक्ति को अथॉरिटी पोस्ट की प्राप्ति होती है। धन संपत्ति के लिए ज़्यादा विशेषकर समस्या की बात नहीं होती। यहाँ पर से आप अच्छे पद पर जरूर से पहुँच जाते हो। बृहस्पति आपको वैल्यू मान सम्मान तो दे ही रहा है। कुछ बृहस्पति के छल्ले से मौजूद हैं। इस केस में व्यक्ति दानी प्रवृत्ति के होते हैं, दान दक्षिणा करने में काफ़ी इंटरेस्टेड और करना भी चाहिए। फेट लाइन जिंदगी के लास्ट तक है, तो भाग्य का तो विशेष दिक्कत नहीं है, आपके लाइफ के एंड तक है। प्रॉब्लम्स तो इसने किया और बहुत किया, बहुत किया और कर भी रहा है। तो बस इसका अवधि कुछ एक आध साल और है, फिर इसके रिगार्डिंग टेंशन नहीं आने। इसके लिए जो मैंने आपको उपाय बता दिया कर लो, बेनिफिट हो जाएगा उससे आपको। और यहीं पर देखो कुछ आपके विदेशी धरती से धन लाभ के योग की तरफ ये परिचय करा रही है। और कुछ एक आध लाइंस, ये सब सारे डिस्टर्ब शुक्र वाले की ही ब्रांचेस थे सारे, तो इस लाइन को लेकर कंफ्यूज नहीं होना। सूर्य लाइन को भी ये बहुत परेशान कर दी, बहुत परेशान, जिससे आपकी सूर्य रेखा बहुत ही अच्छा फल आपको नहीं दे पाई। लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत अच्छे है, तो दिमाग के बहुत तेज तर्राक होते हैं, बेसिक नॉलेज की कोई भी कमी नहीं होती आपको। सूर्य रेखा है स्पष्ट, अगर अंदर से ढूंढ के निकालो तो मुझे मिल जरूर रहा है। पैतृक संपत्ति लेटिगेटेड होती है सारे लाइंस के हिसाब से। तो इसके लिए जो मैंने उपाय बताया वो करो, लड़ो लड़ो, आपको सफलता मिलेगी। सूर्य रेखा दो है तो व्यक्ति टैलेंटेड होते हैं, बस इनके टैलेंट का फल नहीं मिल पाता इनको, क्योंकि टैलेंट कोई आयाम नहीं ले पाता, ये अपने टैलेंट को कोई आयाम नहीं दे पाते, ये अपने टैलेंट पे वर्क नहीं कर पाते, क्योंकि डिस्ट्रैक्शंस बहुत ज़्यादा है। तो उस डिस्ट्रैक्शंस को ही ख़त्म करने के लिए मैं आपको सूर्य को अर्घ देने के लिए कह रहा हूँ। बाकी सन मरकरी अच्छी, तो मरकरी पे एक स्टार नुमा इंडिकेशंस है। इस केस में व्यक्ति बिजनेस से धन कमाते हैं, व्यक्ति बुद्धि के बहुत प्रबल होते हैं, आइडियाज़ की कोई कमी नहीं रहती, लेकिन सिर्फ आइडिया रहने से नहीं होता, उसको आपको आजमाना भी पड़ता है, उसको आपको इम्प्लीमेंट भी करना पड़ता है। तो सूर्य मरकरी काफ़ी अच्छे, दिल दिमाग से बहुत ठोस है आप, इवन माइंड से काम करने वाले व्यक्ति हैं आप, बुद्धि विवेक काफ़ी अच्छा है आपका। और खई लाइंस आपके तले पर मौजूद हैं। इस केस में व्यक्ति बड़े समझदार, बड़े समझदार होते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। दोनों मंगल आपका अच्छा, तो एनर्जेटिक बहुत ही अच्छे, और कुछ डिस्ट्रैक्शंस के लाइन थे आपके हथेली पर। इस केस में धोखा तो मिलता है, ये बहुत नॉर्मल है। इस केस में ऐसे व्यक्ति को बहुत बड़ा बड़ा धोखा भी इनकी ज़िंदगी पर मिल रहा है। तो धोखा मिले इससे पहले ही वर्क कर लो, काम कर लो। कोर्ट कचहरी के लफड़े तो लगने ही हैं आपको, बस उस लफड़े को थोड़ा और आप बढ़ा दीजिए। इट मीन्स कि अपने हक के लिए लड़िए, लड़िएगा बेनिफिट होगा, क्योंकि आपके हथेली पर पराक्रम वाला योग है। तो अपने हक के लिए लड़ना, काहे की आप इसमें चिंता कर रहे हो, काहे की परेशान हो रहे हो आप? आपके पास प्रॉपर कागजात हैं, आपको हक आपका नहीं मिल रहा है, तो लड़ने के अलावा और क्या चारा है? छोड़ना है तो वो आपकी मानसिकता है, भगवान ने आपको सोना दे दिया, छोड़ दो, फेंक दो, जला दो, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। पारिवारिक मामले में लफड़े थे इसलिए आपको लफड़े आए, ये बहुत नॉर्मल था।
फिर चलते हैं मंगल पर्वत की तरफ। तो दोनों ही मंगल अच्छा, इंसान ओवर पराक्रमी, इसमें कोई डाउट नहीं है। अभी चंद्रमा को दिखाते हैं। तो स्ट्रांग चंद्रमा, यात्रा बहुत बड़ी बड़ी आपकी ज़िंदगी पर होगी। इंसान बहुत अच्छे दिमाग के होते हैं, दिमाग के तेज होते हैं। कुछ लाइंस आपके चंद्र पर से यहाँ से भी ऐसे ऐसे बन रही है, जो कि फेट लाइन का भी एक दो ब्रांच है। इस केस में व्यक्ति को विदेशी धरती से धन लाभ होता है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। और फिर देखिए इनके तली पर अभी शुक्र, तो ये सारे लाइंस जो है ना, ये सारे यात्रा के लाइंस है, सारे लाइंस। और ये देखो एक फेट लाइन का ब्रांच है, यहाँ भी एक फेट लाइन का ब्रांच है, यहाँ से भी एक चल रहा है। इस केस में विदेशी धरती से धन लाभ होता है। केतु पर्वत पे एक फिश है जो कि व्यक्ति को आकस्मिक धन लाभ देती है। बाकी कुछ यात्रा के लाइन से आपके हथेली पर बने हुए हैं। स्ट्रांग शुक्र है आपका, तो इंसान की वैवाहिक जीवन के बाद इनकी भाग्योदय अच्छी होती है। मतलब वैवाहिक जीवन अच्छा होता है, विवाह के बाद भाग्योदय अच्छी होती है। कोई स्क्वायर है तो मैंने इनसे कहा कि पत्नी तो आपकी कमाऊ होगी, वो बोले जी हाँ गुरुजी वो जॉब करते हैं, ठीक है। बाकी मनी की लाइन्स अच्छी आपकी बनी हुई है, इस केस में व्यक्ति को पैसे के रिगार्डिंग ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, धन तो कहीं ना कहीं से कमा ही लोगे। एक प्रश्न और था, किस चीज़ का व्यापार करूं, तो जैसे आपके चंद्रमा और शुक्र है, इस केस में कपड़ों का, बुटीक का, गारमेंट्स का, दूध का, दही का, पानी का, इस कार्य में आपको बेनिफिट। और आपकी शुक्र पर लग्जरी के लाइंस प्रॉपरली बने हुए हैं, तो कुछ फैमिली स्ट्रेस के लाइंस भी हैं। इस केस में व्यक्ति को पारिवारिक स्ट्रेस रहता है। बाकी मंगल रेखा बड़ी स्पष्ट थी, इस केस में आयु दीर्घायु है, आयु को लेकर कोई समस्या नहीं है, पचहत्तर प्लस की आपकी आयु है और आयु को लेकर सोचो भी मत ज़्यादा। बाकी टेंशन के लाइन है तो व्यक्ति थोड़ा चिंता स्वभाव के होते हैं, यहाँ पर से कुछ स्क्वायर वगैरह भी बने हुए हैं। इस केस में क्या है ना, प्रॉपर्टी का साथ मिलता है। बाकी मंगल अच्छी है तो ओवर पराक्रमी व्यक्तियाँ, पराक्रम में किसी प्रकार का कमी नहीं, जीवन रेखा स्पष्ट है, बचपन से ही बहुत दबाव झेला है आपने ये सारे, लेकिन समय समय प्रगति के योग थे। एक टेंशन आपके अट्ठाईसवें वर्ष में थी, चौंतीसवें वर्ष से प्रगति के योग से मुझे दिख रहे कंप्लीटली, और एक आपकी फोर्टी में, एक तकरीबन आपकी फोर्टी फाइव में, फिर तकरीबन एक फोर्टी नाइन में। ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं, इस पर थोड़ा संभलना उपाय दे दूंगा। फिर यहाँ पर समतुल्य कुछ प्रोग्रेस लाइन भी बनी हुई है, तो ज़्यादा टेंशन नहीं होगा। और फिफ्टी के बाद तो बड़ी उन्नति, बड़ी बड़ी उन्नति दिख रही है हमें। और आगे भी आपकी बड़ी यात्राएं हैं, यहाँ से ट्रायंगल भी है तो व्यक्ति प्रॉपर्टी वगैरह बनाएंगे, यहाँ से भी देखो ये सब यात्रा के ही योग है। फिर माइंड रेखा बड़ी स्पष्ट है, दबाव में आप हैं बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। ये दबाव मुझे दिख रहा है कंटिन्यू आपके पैंतीस वर्ष तक, तो कंप्लीट कंप्लीट पैंतीस वर्ष तक दबाव है, ये हल्का हल्का यहाँ भी है। फिर इसके बाद माइंड रेखा अच्छी है, पैंतीस वर्ष के बाद चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। ओवर कॉन्फिडेंस में निर्णय नहीं लेना है। हार्ट लाइन में प्रॉब्लम्स है, बट हार्ट लाइन है एक सीधी सी, लेकिन यही थोड़ा इमोशनल नेचर की तरफ इशारा कराती है। जितने ये आपके ब्रांचेस एक विष्णु योग का फॉर्मेशन है, तो व्यक्ति भगवान के लिए आस्थावान होते हैं और बैलेंसिंग डिस्टेंस बहुत ही अच्छा है, तो दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त। बट जो आपको मैंने बताया उस पर आपको प्रॉपर केयर करना है, ध्यान देना है, ज़्यादा फालतू की बातें दिमाग में नहीं सोचनी है।
पैंतीस वर्ष के बाद ज़िंदगी आपकी काफ़ी अच्छी हो रही है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है, मस्त ज़िंदगी हो रही है। और यहाँ पर से भी ना ये कुछ ब्रांचेस हैं जो कि आपको थोड़ा इमोशनल कर रहे हैं। तो कुछ समय के बाद आपकी आदत हो जाएगी इसको बर्दाश्त करने का, और बर्दाश्त करना भी चाहिए, ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। फेट लाइन आपकी अच्छी है, यहाँ से कुछ ब्रांचेस आपके चंद्र पे गए हैं, इस केस में चंद्रमा के चंद्रमा के रिगार्डिंग आप कार्य कर सकते हैं। और फेट लाइन देखो ऐसी है, एक यहाँ से यात्रा के योग है, उसके बाद से फेट लाइन आगे बनी, यहाँ से भी एक चंद्र से फेट लाइन गई है, तो कोई ना कोई आर्टिस्टिक क्वालिटी रहती है आप में और कंटिन्यू बेसिस पे ये जीवन के लास्ट तक है। तो भाग्य का साथ मिलना और आपकी यहाँ पर से देखो ये चीज़ है, ये इंडिकेशंस इनके एक ट्रायंगल यहाँ पर है और यहीं पर से भी एक और ट्रायंगल सी बनी हुई है, यहाँ पर से भी एक ट्रायंगल से बने हुए हैं। इस केस में एक क्रॉस है, इस एक ट्रायंगल है, इसमें आपको प्रॉपर्टी का ही साथ मिलता है। ट्रायंगल आपके फेट लाइन पर है, ट्रायंगल आपके एक सूर्य रेखा के साथ है। इस केस में व्यक्ति से ज़्यादा प्रॉपर्टी बना पाते हैं। यहाँ से भी एक ट्रायंगल स्क्वायर से नजर आ रही है और कुछ आपके यहाँ पर से भी हल्के हल्के से ट्रायंगल से बने हुए हैं। इस केस में व्यक्ति को दिमाग और दिल से बहुत तंदुरुस्त होते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ये पचासवें वर्ष के बाद जो प्रोग्रेस लाइन है ये बहुत उम्दा है, बहुत ही उम्दा। डिस्ट्रैक्शंस थे, इसका मैं उपाय दे दूंगा, उसके बाद से डिस्ट्रैक्शंस भी नहीं है। कंप्लीटली आपके आगे बढ़िए, कंटिन्यू तरक्की है आपकी पचासवें वर्ष के बाद। क्लियर करूं मैं तो कंटिन्यू तरक्की मुझे दिख रही है, कंटिन्यू, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, मस्त तरक्की है पचासवें के बाद। और ये जो एक क्रॉस सा बना हुआ है ना, यहाँ पर से कुछ ट्रायंगल बना, ये अच्छे योग है, ठीक है, ये बहुत ही अच्छे योग है। यहाँ पर से ट्रायंगल जहाँ भी रहे ना तो ये बहुत अच्छा इफेक्ट डालता है। यहाँ से भी कुछ ट्रायंगल्स हैं, यहाँ भी देखो और यहाँ से भी देखो, हल्की सी एक स्टार नुमा आकृति का फॉर्मेशन है। तो सूर्य पर्वत पर स्टार भी हिडन चीज़ बहुत है आपके हथेली पर। यहाँ पर से भी एक ट्रायंगल से बने हुए हैं, मल्टीपल प्रॉपर्टी का साथ। बुध रेखा अच्छी है तो बिजनेस कर सकते हैं आप, ग्रेटर ट्रायंगल सी बनाई हुई है। तो व्यक्ति पैसे कमाने में एलिजिबल होते हैं। भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक सी मौजूद है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जितने डिस्टर्ब शुक्र वाले है ये सब, इसको लेकर कंफ्यूज नहीं होना है। और सूर्य रेखा आपकी और भी अच्छी आपके हथेली पर बनी हुई है। तो छत्तीस वर्ष के बाद प्रॉपर्टी आपका होगा। बाकी ट्रायंगल स्क्वायर इंडिकेट कर रहे हैं कि आपको फायदा मिलेगा। जो उपाय मैंने बताया उसको करो। और विदेशी धरती से धन लाभ के योग भी काफ़ी स्पष्ट आपके हथेली पर मौजूद है। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप लहसुन में हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।